मेरे साथ बुलिए बारत मता की आप लोग बैठ जाएए जराए प्लीज बैठ जाएए मित्रो साथो विदान सबा चिंद वड़ा ख्षेत रखी और चौबीस में चिंद वड़ा लोग सबा भी अगर जितनी है तो ऐसी आवाद नहीं चलेगी ये खीचो खीच भरी हुई सबा अंत तक जितने भी लोग बैठे हैं सबी लोग दोनों हाथ उठाएं उठाइए दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुठी भी जिये और प्रचंड वाद से बोलिये बारत मता की मंच पर उपस्तित श्रिमान शिवराश सिंग जी मध्यप्रदेश सासन के लोग प्रियम मुख्य मंत्री जी प्रदेश अध्यक्स भारतिय जन्ता पाटी मध्यप्रदेश भाई वीडी सर्मा जी मोदी जी की मंत्री परिशत में मेरे साथी और दिगज आदिवासी नेता श्रिमान फगन सिंग पुलस्ते जी गुरु मंत्री मध्यप्रदेश भाई नरोतम मिश्रा जी सांसद श्री दुर्गादाज जी प्रदेश भारतिय जन्ता पाटी के प्रभारी श्रिमान मूलीदर राओ जी प्रदेश के संगटन मंत्री श्रिमान हितानन सर्मा जी प्रभारी मंत्री चिंदवड़ा श्री कमल पतेल जी प्रदेश महामंत्री भाजपा बहन कविता पाटिदार जी जिलाद्यक्स भाजपा विवेक बंटी साहू जी और आज इस विजय संकल्प की सभा में आये हुए प्यारे भाईयो बहनों माताओ और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रो मित्रो अरे बैट जाओ वहिया बैट जाओ मित्रो सबसे पहले अचल कुण के दादा जी के दरबार में प्रणाम करकर मैं मेरी बात की सुरुवात करना चाहता हूँ जल जंगल और जमीन के लिए अंग्रे जोके खिलाप ठका देने वाली लडाई लडे हुए स्री बादल भोई और सिंदवडा क्षेत्र के सभी स्वातंत्र सेनानियोकों में भी प्रणाम करता हूँ यही जिंदवडा की भुमी है जिसने रोलेट एक्ट असयोग अंदोलन जंडा सत्यागरा जंगल सत्यागरा बारत छोडो अंदोलन और धनोरा का पराक्रम ऐसे कई सारे अंदोलनों से आजादी की लडाई को धार देने का काम किया था। वो चिंदवडा की समग्र जंता को मैं प्रणाम करता हूँ मित्रो हमारा चिंदवडा क्षेत्र जन जाती भाईयों से बरा हुआ पड़ा है पिछडे समाज के भाईयों बेनों से बरा हुआ है ये चिंदवडा क्षेत्र में मैं जब आया हूँ तब मैं कहना चाता हूँ केवल और केवल भारतिय जनता पार्टी ही है जिसने आदिवस्यों और पिछडा समाज के लोगों के सन्मान की चिंदा की मित्रो अभी अभी नरेंद्र मोदी जिने 15 नवेंबर 2021 को भगवान बिर्शा मुंडा की जनती को जन जातिय गवरव दिवस के रुप में मना कर देश भर के आदिवसी भाईयों का सन्मान करने का काम नरेंद्र मोदी जिने किया है एक कॉंग्रेस पार्टी हमेशा पिछडा समाज की बात करती थी मगर आद तक पिछडा समाज के कल्यान का कोई काम नहीं किया 2014 में जब आप लोग ने दो तिहाई बहुमत से मोदी जी को जिताया तो मोदी जी ने OBC समाज को अधर बेकड क्लास के कमिशन को समवेधानिक दरजा देकर पिछडा समाज के सन्मान की नीव डालने का काम किया मोदी जी ने ही आजादी के 75 साल के बाद पहली बार गरीब आदिवासी घर की बेटी स्रीमती द्रवपदी मुर्मु को महामहीम द्रवपदी मुर्मु बनाकर राश्ट्रपदी बनाकर आदिवास्यों का सन्मान किया है भाईों बेनों जन्जातिय संग्राले बनाने की बात की और कई सारे जन्जातियों के लिए फैसला करने का काम ये भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने की जब 2014 में देश की जन्ता ने मोदी जी को चुन कर बेजा मोदी जी ने कहा कि ये सरकार भारतिय जन्ता पार्टी की घरीब, फिच्डे, आदिवासी और दलीतों की सरकार है कॉंग्रेस ने घरीबी हटाओ का नारा तो दिया पर घरीबों के लिए कोई काम नहीं किया एक नौ साल के अंदर मोदी जी ने देश के 80 करोड घरीबों के जीवन के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन लाने का काम किया है साथ करोड लोगों के परिवार में बेंक एकाउंट पहुचाया तेरा करोड लोगों को घर में गेस का सिलिंडर दिया दस करोड घरीबों के घर में सोचाले पहुचाया तीन करोड लोगों को अपना स्वेम का घर देने का काम किया साट करोड गरीबों को पाँच लाग तक का पूरा स्वास्थ का खर्चा प्रधान मंत्री आईशमान भारत योधना से नरेंद्र मोदी जी ने उठाया और चिंद वाडाजवालों बताओ कोरोना के दोनों ठीके लगे है या नहीं लगे हैं जिन जिनके टीके हो गए हाथ उठाओ दो जरा सबके लग चुके ना मोदी जी ने 130 करोड की जनता को मुप्त में टीका लगाकर कोरोना से सुरक्सीत करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है हर गरीब के घर में प्रती व्यक्ती प्रतीमा पांथ किलो अनाज फ्री ओप कोश्ट पहुंचे इसकी व्यवस्ता नरेंद्र मोदी जी ने कि मित्रों मैं आज कमलनाज जी को पूछना चाहता हूँ कमलनाज जी आपको एक मौका दे दिया था मध्यप्रदेश की जनता ने आपने क्या किया इसका हिसाब किताब तो जराचिंद वड़ा वालो को लो देना चाहिए और नहीं देना चाहिए भई जोर से बोलो देना चाहिए और नहीं देना चाहिए अरे नया करने का छोड़ो कमलनाथ ने प्रश्टाचार करकर हमारे सिवराधी जो छोड़ कर गए थे वो मध्यपदेश की संपती को भी लूट खसोट करने का काम किया कलहान कॉंपलेस बांध में सेंकडो करोड रुपया कोई प्रक्रिया के बगेर एडवांस पेमेंट कर दिया उनके इर्द गिर्द के लोगों के भी नाम इसके अंदर भी आए अगस्ता वेस्ट लेंड के गोटले गपले गोटाले में भी आए इन्होंने आते ही उन्होंने पहले चुनाव में कहा बेरोजगारी भत्था देंगे दिया था भाई बेरोजगारी भत्था किसी को जड़ा जोर से बोलो दिया था रुद्धा वस्ता का पेंशन बढ़ाने वाले थे बढ़ाये था क्या और मित्रो जो चल रहा था सिवराज ने शुरू किया था वो भी बंद कर दिया संबल योधना बंद कर दी तीर्थ दर्शन योधना बंद कर दी और नजाने कितनी ही गरीबों की योधनाओं को बंद करने का काम कमलनाजी ने किया कमलनाजी मैं आपके क्षेत्र में आया हूं मैं कहता हूं आपने कहा था साथपु खुला है तो जरा बता दो हराडोल कोईला खदान भाकरा कलान का भुमी पुजन किया आपने चालू नहीं किया हराई विकास खंड में माथिस का कारखाना खोलने का वादा किया था वो भी नहीं हुआ चौर्सा में पेंच थर्मल पावर बनाने की घोष्णा हुई नहीं चिंद वड़ा सहर वालो दो फ्राइवर बनाने का कहा था बने है क्या अरे जरा बोलो भई बने है क्या बंजन डेम की योधना भी आपने तीहत्तर में कहा था 2003 में सिवराज सिंग चववान ने उसको पूरा किया आपने पूरा नहीं किया था एक कमलनाज जी और कॉंग्रेस पार्टी दोनों वादा करने के लिए ही आमदा रहते हैं पूरा नहीं करते हैं ये छिंद वड़ा के लिए भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने 3400 करोड रुपे का बजेट दिया और 126,000 हेक्टर भुमी को माचा गोरा जलासाई के माध्यम से सिंचीत करने का काम हमारे सिवराजी ने दिया छिंद वड़ा में एम से संबंध अस्पताल के लिए 800 करोड रुपया दिया प्रदान मंत्री ग्राम सडक की योदना के तहट 100 करोड रुपया की लागत से 30 रोड बनाए लगबग नेशनल हाईवे के रिपेरिंग में 412 करोड खर्च किये छिंद वड़ा से नागपूर और छिंद वड़ा से मंडला ट्रेन की लाइन को भी दोहरी करन करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है मित्रो नरेंद्र मोदी जी ने एक कमलनाजी ने वादों के अलावे कुछ नहीं किया माता ओ भाई ओ बेनों मुझे अभी दर्सन करने भी जाना है मैं बहुत लंबी बात करना नहीं चाहता हूँ मैं आपको पूछना चाहता हूँ एक कस्मीर हो जो है वो भारत का है या नहीं है बताईए भईया जोर से बुलिए है या नहीं है दारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी एक कॉंग्रेस पार्टी आजादी से अब तक दारा 370 को लटकाती थी भटकाती थी अटकाती थी नहीं हटा दी मोदी जी ने एक दिन 5 अगस्त 2019 को संसद में एक बिल लाकर धारा 370 को समाप्द कर दिया और मित्रो इसके साथ ही भारत माटा का मुगुट मनी हमारा कस्मीर हमेशा के लिए भारत के साथ जूड़ गया यह नरेंद्र मोदी ही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता उनके जवाने में पाकिस्तान से आलिया मालिया जमालिया हरोज घुज जाते थे हमारे जवानों के सर काट कर ले जाते थे कॉंग्रेस उप नहीं करती थी उप नरेंद्र मोदी जी ने जब पुल्वामा और उरी में पाकिस्तान ने हमला किया दस ही दिन के अंदर सर्जीकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुश कर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है मित्रो नरेंद्र मोदी जी ने समग्र वामपंथी उद्रवादिक शेत्रों से उग्रवाद को लगबग लगबग समाप्त करने का काम किया है इस देश को सुरक्सा केवल और केवल भारतिय जनता पार्टी दे सकती है ये देश को समरूत बनाने का काम केवल और केवल भारतिय जनता पार्टी कर सकती है और इस देश के घरीबों के कल्यान का काम केवल और केवल भारतिय जनता पार्टी कर सकती है मध्यपदेश में भी इतने सालों से हमारी सरकार रही जन जातियों के लिए समगरत देश में सबसे पहले पेशा कानून को लगाने का काम हमारे मुख्यमंत्री सिवराज सिंग चाहुआर ने किया है मित्रों मैं आज आपको अंत में इतना ही कहना चाहता हूँ इक सेत्र से अंदर बहुत कम बार भारतियत जिन्ता पाटी जीती है पटवा जी को एक बार जिताया था लागत चुना में 36,000 वाट से कम पड़ गए थे मुझे बताईए विदान सबा के चुना में सातो साथ चींद वाड़ा मतक शेत्र की सातो साथ विदान सबा की सीटे भारतिय जन्ता पाटी को जिताएंगे क्या जोर से बोलिये जिताएंगे 24 में चिंद वड़ा सीट जिताएंगे मध्यप्रदेश में पूर्ण अबहुमत की भाजपा की सरकार बनाएंगे 24 में मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए उठाईए दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुठी भीचे और प्रचंद आवाद से बोलिये भरात मता की भरात मता की भरात मता की वन दे, वन दे